नमस्कार दोस्तों, Hindi Sadhan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में BPSC Hindi classes लेकर मैं उपस्थित हुई हूँ। तो आइए बिना देर किए हुए प्रश्नों के क्रम को शुरू करते हैं। इससे पहले भी हमने BPSC शिक्षक भर्ती से संबंधित हिंदी के कई सारे वीडियो चैनल पर उपलब्ध करा रखा है। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो अवश्य देख ले। आइए, पहला प्रश्न है, उत्पत्ति के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं? तो ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, उत्पत्ति के आधार पर शब्द के चार भेद होते हैं। कौन कौन से? तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। अगला प्रश्न है, संस्कृत के ऐसे शब्द जिन्हें हम ज्यों का त्यों प्रयोग में लाते हैं कहलाते हैं। तो संस्कृत के ऐसे शब्द जिन्हें हम ज्यों का त्यों प्रयोग में लाते हैं उसे हम तत्सम कहते हैं। प्रश्न अगला है, निम्नलिखित में से रूढ़ शब्द कौन सा है? ऑप्शन है वाचनालय, समतल, विद्यालय, पशु। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, पशु, यह रूढ़ शब्द है। अगला प्रश्न है, शब्द रचना के आधार पर बताइए कि कौन सा शब्द योग रूढ़ है। इसमें से कुछ शब्द दिया हुआ है और इस पे आपको बताना है कि कौन सा योग रूढ़ शब्द है। तो ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, जलज, यह योग रूढ़ शब्द है। अगला प्रश्न है, निम्न में से रूढ़ शब्द कौन सा है? ऑप्शन है मलयज, जलज, पंकज, वैभव। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, वैभव। अगला प्रश्न है, परीक्षा शब्द निम्नलिखित वर्गों में से किस वर्ग में आता है? ऑप्शन है तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। तो परीक्षा शब्द यह तत्सम के अंतर्गत आता है और परीक्षा का तद्भव क्या होगा? तो इसका तद्भव होगा परख। अगला प्रश्न है, मजिस्ट्रेट शब्द है। ऑप्शन है तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। तो जैसा कि आपको शब्द से ही देखने से लग रहा है कि ना ही तो ये सब संस्कृत से आया हुआ शब्द है और ना ही हिंदी का है और ना ही ये देशज शब्द है। तो ये कौन सा शब्द हो जाएगा? विदेशज हो जाएगा। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द देशज है? तो देशज शब्द यहाँ पर चार ऑप्शन दिया हुआ है, जिसमें से चौथा ऑप्शन सही होगा। लोटा शब्द जो है यह देशज शब्द है। अग्नि, प्रार्थना और खेत ये सभी इसके अंतर्गत नहीं आएंगे। अग्नि ये तत्सम हो जाएगा, प्रार्थना भी तत्सम है, खेत यह तद्भव शब्द हो जाएगा। खेत का तत्सम क्या होगा? क्षेत्र। अगला प्रश्न है, स्वतंत्र सत्ता धारण न करने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? तो स्वतंत्र सत्ता नहीं धारण करने वाले शब्द यौगिक शब्द कहलाते हैं। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। प्रश्न अगला है, निम्नलिखित में से कौन यौगिक शब्द है? ऑप्शन लेखक, पुस्तक, विद्यालय, योगी। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, विद्यालय, यह यौगिक शब्द है। अगला प्रश्न है, प्रयोग की दृष्टि से सूक्ष्म अंतर व्यक्त करने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? ऑप्शन है प्रयोगात्मक, समानार्थक, अनेकार्थक, विपरीतार्थक। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, समानार्थक शब्द कहलाते हैं। अगला प्रश्न है, यौगिक शब्द कौन सा है? ऑप्शन है पंकज, पाठशाला, दीन, जलज। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, पाठशाला। अगला प्रश्न है, विभावरी किस प्रकार का शब्द है? ऑप्शन है तत्सम, तद्भव, देशज, शंकर। तो ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, विभावरी, यह तत्सम शब्द है। प्रश्न अगला है, योग रूढ़ शब्द कौन सा है? ऑप्शन है पीला, घुड़सवार, लंबोदर, नाक। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, लंबोदर। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। ऑप्शन है पड़ोसी, गोधूम, बहू, शहीद। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, गोधूम, यह तत्सम शब्द है। और गोधूम का तद्भव क्या होगा? गेहूं। तो इसे तत्सम और तद्भव को भी आपको ध्यान से पढ़ना है और इससे आने वाले सभी के सभी प्रश्न महत्वपूर्ण और उपयोगी है। इन प्रश्नों का प्रैक्टिस आपको ज़रूर करना है। अगर आपके पास समय हो तो दोबारा वीडियो को ज़रूर देख लें ताकि जो भी प्रश्न है यह आपसे गलत ना हो पाए। प्रश्न अगला है, नीचे दिए गए विकल्पों में से तद्भव शब्द का चयन कीजिए। ऑप्शन है बैंक, मोह, मर्म, प्रलाप। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, मोह। यह क्या है? यह तद्भव शब्द है और इसका तत्सम क्या होगा? मुख। अगला प्रश्न है, जिस शब्द के कई सार्थक खंड हो सके उन्हें क्या कहते हैं? तो अभी आपने कुछ ऐसे प्रश्नों को देखा जिन प्रश्नों से आपको पता चल गया होगा कि यौगिक, योग रूढ़ और रूढ़ शब्द क्या होते हैं, क्योंकि आप बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपने व्याकरण को ज़रूर पढ़ रखा होगा। खैर, आगे बढ़ते हैं प्रश्न के तरफ। तो जिस शब्द के कई सार्थक खंड हो सकते हैं ऐसे शब्द को यौगिक शब्द कहते हैं। जैसे आपको यौगिक शब्द में आपको मिला था पाठशाला से भी एक प्रश्न आया था जिसमें से यौगिक शब्द कौन सा है, तो पाठशाला ऐसे प्रकार के शब्द है जिसके खंड या टुकड़े हो सके उसको क्या कहते हैं, यौगिक शब्द कहते हैं। अगला प्रश्न है, कौन सा शब्द देशज नहीं है? तो यहाँ पर देशज शब्द कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। कौन सा शब्द देशज नहीं है? डिबरी, पगड़ी, ढोर या पुष्कर। तो यहाँ ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा। पुष्कर जो है यह देशज शब्द नहीं है, नहीं तो डिबरी, पगड़ी और ढोर ये सब देशज है। अगला प्रश्न है, जिन शब्दों की उत्पत्ति का पता नहीं चलता उन्हें कहा जाता है। तो उन्हें क्या कहा जाता है? जिनकी उत्पत्ति का पता नहीं चलता वह देशज शब्द कहलाते हैं, कि जिसकी उत्पत्ति का कुछ पता नहीं चलता है ये कहाँ से आया है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न अगला है, वकील किस भाषा का शब्द है? ऑप्शन है फारसी, अरबी, तुर्की, पुर्तगाली। तो वकील यह अरबी भाषा का शब्द है, ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। और एक महत्वपूर्ण प्रश्न, सभी के सभी प्रश्न बहुत ही उपयोगी और महत्वपूर्ण है, इसको आप हल्के में बिल्कुल ना लें क्योंकि बीपीएससी इसी प्रकार से प्रश्न आपसे पूछेगी। चाय किस भाषा का शब्द है? तो जैसा कि आपको इसको याद रखने के लिए च से चाय और च से चीनी, तो ये आसानी से आपको याद हो जाएगा। चाय चीनी भाषा का शब्द है। यहाँ चाय देखकर आप अंग्रेजी से बिल्कुल ना, अंग्रेजी भाषा का शब्द बिल्कुल ना लगाए क्योंकि ऑप्शन में अंग्रेजी भी दिया हुआ है। तो चाय चीनी भाषा का शब्द है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न आ गया, किस प्रकार का प्रश्न है? स्टेशन किस भाषा का शब्द है? ऑप्शन है फ्रेंच, अंग्रेजी, डच, चीनी। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, अंग्रेजी। स्टेशन अंग्रेजी भाषा का शब्द है। अगला प्रश्न है, शंकर शब्द है।
ऑप्शन है तत्सम शब्द, तद्भव शब्द, विदेशी शब्द, दो भाषाओं के शब्दों से मिलकर बना शब्द। तो संकर शब्द दो भाषाओं से मिलकर बना शब्द को संकर शब्द कहलाता है। तो ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न अगला है, रेलगाड़ी शब्द है। ऑप्शन है तत्सम, देशज, विदेशज, संकर। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, रेलगाड़ी यह संकर शब्द है। अगला प्रश्न है, प्रश्न आपको बहुत ही सीधा और सरल दिख रहा है, लेकिन ऐसे ही प्रश्न परीक्षा देते समय अगर आपने रिवीजन नहीं किया है, ठीक से ध्यान नहीं दिया है, तो आपको कंफ्यूज करते हैं। इसीलिए ऐसे प्रश्नों को अच्छे से देखें और दोबारा ऐसे प्रश्न को ज़रूर बना लें। बानर का तद्भव रूप है, तो बानर का तद्भव रूप क्या है? ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, बंदर। अगला प्रश्न है, दर्शन का तद्भव रूप है। दर्शन का तद्भव रूप क्या है? दर्शन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है? ऑप्शन है उद्गम, खेत, कोट, अजीब। तो ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, उद्गम। अगला प्रश्न है, अपील शब्द है। अपील किस प्रकार का शब्द है? ऑप्शन है तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। ऑप्शन चौथा सही होगा, अपील यह विदेशज शब्द है। अगला प्रश्न है, मगही शब्द है। ऑप्शन है तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। तो मगही शब्द ये है तद्भव। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न अगला है, संधि शब्द है। बहुत ही छोटा प्रश्न है। संधि शब्द क्या है? तत्सम है, तद्भव है, देशज है या विदेशज है? तो संधि शब्द ये तत्सम है। अगला प्रश्न है, लोटा शब्द है। तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, देशज। अगला प्रश्न है, कमल किस प्रकार का शब्द है? ऑप्शन है रूढ़, यौगिक, योग रूढ़, इनमें से कोई नहीं। तो कमल यह रूढ़ शब्द है।
रूढ़ शब्द ऐसे शब्द जिसके खंड या टुकड़े करने पर कोई अर्थ ना हो, ऐसे शब्द को रूढ़ शब्द कहते हैं। अगला प्रश्न है, पाकशाला किस प्रकार का शब्द है? ऑप्शन है रूढ़, यौगिक, योग रूढ़, इनमें से कोई नहीं। तो पाठशाला यह यौगिक शब्द है। यौगिक शब्द क्या है? ऐसे शब्द जिसका कुछ कोई तीसरा अर्थ हो। पाकशाला यानी भोजन बनाने की शाला को पाकशाला कहा जाता है। जैसे आपको ऑप्शन में यहाँ पर लंबोदर भी हो सकता है, तो लंबा है उदर जिसका। तो जो शब्द किसी तीसरे अर्थ की तरफ तरफ संकेत करे, ऐसा शब्द होता है यौगिक। अगला प्रश्न है, दशानन किस प्रकार का शब्द है? तो ऑप्शन है रूढ़, यौगिक, योगरूढ़, इनमें से कोई नहीं। तो दशानन किस प्रकार का शब्द है? योगरूढ़ शब्द है। अगला प्रश्न है, निम्न में से एक तत्सम शब्द छांटकर बताइए। तो इसमें से आपको तत्सम शब्द छांटकर बताना है। तो घोटक यह तत्सम है और इसका तद्भव क्या होगा? घोरा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा शब्द तुर्की भाषा का है? तो यहाँ तुर्की भाषा का कौन सा शब्द है? चाय, रिक्शा, कमरा, कैंची। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, कैंची यह क्या है? तुर्की भाषा का शब्द है। प्रश्न अगला है, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। तत्सम शब्द इसमें से कौन सा है? बारात, हाथी, आंसू, वर्षा। तो वर्षा शब्द जो है यह तत्सम शब्द है। तो आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट के माध्यम से अवश्य ही बताएं। वीडियो देखने के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।